हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं एक बार फिर से आपके सामने आया हूं एक नए टॉपिक के साथ। जैसे कि आप सबको पता है, हमने अभी तक रीजनिंग का नंबर सिस्टम किया है, जिसे हम प्रॉब्लम बेस्ड ऑन नंबर के नाम से भी जानते हैं। रीजनिंग की एक कंप्लीट यूनिट जिसके अंदर पांच टॉपिक थे, हमने बहुत अच्छे से क्लियर किया है। और मैंने आप सबको ये भी कहा था कि हम इस यूनिट के एसएससी में आए हुए क्वेश्चंस कराएंगे। अभी हमें थोड़ा सा टाइम कम मिल रहा है, इसलिए हम थोड़ा सा मैनेज कर रहे हैं टाइम को। हम आने वाले दिनों में बहुत जल्द उस यूनिट के एसएससी में आए हुए क्वेश्चंस की वीडियो अपलोड कर देंगे। लेकिन आज हम एक maths का नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है जियोमेट्री, जिसका नाम है जियोमेट्री, जिसे हिंदी में ज्यामिति कहते हैं, जिसे हिंदी में ज्यामिति कहते हैं। ज्यामिति को पढ़ना बहुत जरूरी है और ये एक बड़ा टॉपिक भी है, इसे हमें कवर करने में काफी टाइम लगेगा। हम इस टॉपिक के बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस तक के क्वेश्चंस करेंगे, इसके हर एक कॉन्सेप्ट को सीखेंगे। अब हम इस टॉपिक के पहले कॉन्सेप्ट सीखते हैं, हमें कुछ कॉन्सेप्ट सीखने हैं और हम ज्योमेट्री में भी बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे, एंगल और लाइन से स्टार्ट करेंगे। अब हम इसके कुछ कॉन्सेप्ट सीखते हैं। आइए इसका पहला कॉन्सेप्ट सीखते हैं हम। यदि दो रेखाएं, इस रेखा का नाम L1 दीजिए और इस रेखा का नाम L2 दीजिए। यदि दो रेखाएं L1 और L2 एक दूसरे के समांतर है, L1 L2 के समांतर है, ये चिन्ह समांतर को प्रदर्शित करता है, L1 L2 के समांतर है और इन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा डिवाइड करती है। इस रेखा का नाम L3 दीजिए। इन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा काटती है। ये एंगल इस एंगल के बराबर होगा, ये एंगल इस एंगल के बराबर होगा। अगर ये कोण अल्फा है तो ये कोण भी अल्फा होगा, अगर ये कोण बीटा है तो ये कोण भी बीटा होगा। इन्हें बोलते हैं एकांतर अंतःखंड के कोण, एकांतर अंतःखंड के कोण, एकांतर अंतःखंड के कोण। यदि दो रेखाएं एक दूसरे के समांतर है और उन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा काटती है तो एकांतर अंतःखंड के कोण बराबर होते हैं। ये एंगल इस एंगल के बराबर, ये एंगल इस एंगल के बराबर। अब हम इसका दूसरा कॉन्सेप्ट सीखते हैं। यदि दो समांतर रेखाएं L1 और L2, दो समांतर रेखाएं हैं, L1 L2 के समांतर है, दो समांतर रेखाएं, समांतर रेखाएं कहते हैं जो रेखाएं कहीं भी नहीं मिलती, अनंत पर जाकर मिलती है, जिनके बीच की दूरी हमेशा समान रहती है, और इन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा डिवाइड कर दिया है, इसका नाम है L3। इन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा डिवाइड करती है।
ये एंगल इस एंगल के बराबर होगा। अगर ये x डिग्री है तो ये भी x डिग्री होगा, अगर ये y डिग्री है तो ये भी y डिग्री होगा। इन्हें बोलते हैं एकांतर बाह्य खंड के कोण, एकांतर बाह्य खंड के कोण। अगर दो रेखाएं एक दूसरे के समांतर है, माना L1 रेखा L2 के समांतर है और इन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा L3 काटती है, तो एकांतर बाह्य खंड के कोण बराबर होते हैं। ये कोण इसके बराबर होता है, ये कोण इसके बराबर होता है और इनका नाम है एकांतर बाह्य खंड के कोण। हम इस टॉपिक का तीसरा कॉन्सेप्ट सीखते हैं। यदि ये एक सीधी रेखा है, ये एक सीधी रेखा है और इस पर जितने भी कोण बनेंगे उन सभी का योग 180 डिग्री होता है। हमने देखा इस पे एक ये कोण बना, माना ये कोण x डिग्री और ये कोण y डिग्री, यानी इस सीधी रेखा पर दो कोण बने हैं और इन दोनों का योग 180 डिग्री होता है। सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अगर इस रेखा पर तीन कोण भी बनते हैं, अगर इस रेखा पर तीन कोण भी बनते हैं तब भी उन सभी का योग 180 डिग्री होगा। मान लो ये x डिग्री, ये y डिग्री, ये z डिग्री, तो x degree plus y degree plus z degree बराबर 180 डिग्री, यानी एक सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री होता है। कितने भी कोण बने सभी का कोण 180 डिग्री होता है। अभी तक हमने इस टॉपिक के तीन कॉन्सेप्ट, आइए अगले कॉन्सेप्ट सीखते हैं। नंबर चार, यदि दो सीधी रेखाएं एक दूसरे को काटती है, L1 और L2 सीधी रेखाएं हैं और ये दोनों एक दूसरे को काटती है, तो इन पर इनके आमने सामने के कोण बराबर होते हैं। अगर ये कोण x डिग्री है तो ये कोण भी x डिग्री होगा, अगर ये कोण y डिग्री है तो ये कोण भी y डिग्री होगा। यदि दो सीधी रेखाएं एक दूसरे को काटती है, दो सीधी रेखाएं एक दूसरे को काटती है, तो आमने सामने के कोण बराबर होंगे। अगर ये कोण x डिग्री है तो ये कोण भी x डिग्री होगा, अगर ये कोण y डिग्री है तो ये कोण भी y डिग्री होगा। अगला कॉन्सेप्ट, यदि दो रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं, यदि दो रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं और उन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा डिवाइड करती है। अब समझिए बहुत ध्यान से, इस पर चार कोण बनेंगे, एक, दो, तीन, चार। इन्हें नाम दीजिए एक, दो, तीन, चार। ऐसे ही यहां पर चार कोण बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार।
इन्हें बोलते हैं संगत कोण। एक का संगत कोण एक, ये सभी कोण एक दूसरे के बराबर है। पहला कोण पहले कोण के बराबर, दूसरा कोण दूसरे कोण के बराबर, तीसरा कोण तीसरे कोण के बराबर, चौथा कोण चौथे कोण के बराबर। इन्हें बोलते हैं संगत कोण, एक जैसी संगत। पहला कोण पहले कोण के बराबर, दूसरा कोण दूसरे कोण के बराबर, तीसरा कोण तीसरे कोण के बराबर, चौथा कोण चौथे कोण के बराबर। अब सीखते हैं अगला कॉन्सेप्ट। किसी त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। मान लो ये अल्फा और ये बीटा और ये थीटा, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। देखिए कैसे होता है। इसे A B C, B C एक सीधी रेखा है, बी सी के समांतर एक रेखा खींचिए, मान लो ये डी ई है, बी सी और डी ई समांतर है, बी सी और डी ई समांतर है। अभी अभी हमने समझा था अगर दो समांतर रेखाएं हैं और उन्हें कौन कोई सी तिर्यक रेखा डिवाइड करती है तो एकांतर अंतःखंड के कोण बराबर होते हैं। एकांतर अंतःखंड के कोण बराबर होते हैं, ये कोण इसके बराबर, ये कोण इसके बराबर। ऐसे ही यहाँ पर ये कोण अल्फा है तो ये कोण भी अल्फा होगा। इसी तरह यहाँ पर डी ई बी सी के समांतर है, अगर ये कोण बीटा है तो ये कोण भी बीटा होगा। और हमने अभी एक कॉन्सेप्ट और सीखा है, एक सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री होता है। ये एक सीधी रेखा है, इस पे तीन कोण बने हैं, अल्फा, थीटा और बीटा। सीधी रेखा पर बने कोणों का योग 180 degree, alpha plus theta plus beta बराबर 180 डिग्री। और यही हमें प्रूफ करना था कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, alpha plus beta plus theta बराबर 180 डिग्री। तो हमें क्या पता लगा, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री कैसे होता है। आइए हम त्रिभुज का एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और सीखते हैं, जो जो हमारे टॉपिक का छठा कॉन्सेप्ट होगा। आइए हम इसका, इस टॉपिक का छठा कॉन्सेप्ट समझते हैं। ये एक त्रिभुज है, मान लीजिए ये कोण 50 डिग्री, ये कोण 60 डिग्री, 60 और 50 110। अभी हमने सीखा त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, तो ये कोण 70 डिग्री, ये कोण 70 डिग्री। हम इसकी एक भुजा को आगे बढ़ाते हैं, हम इसे भी आगे बढ़ाते हैं और हम इसे भी आगे बढ़ाते हैं।
अभी अभी हमने सीखा है एक सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री होता है। ये एक सीधी रेखा है, इस पर दो कोण बने हैं, एक कोण ये और एक कोण ये, इन दोनों का योग 180 डिग्री। ये कोण 60 डिग्री तो ये कोण 120 डिग्री। इसी तरह हम यहां पर करते हैं, एक सीधी रेखा है, इस पर दो कोण बने हैं, एक कोण ये एक कोण ये, एक सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 120 डिग्री, 180 डिग्री, सॉरी 180 डिग्री। ये कोण 50 डिग्री तो ये कोण 130 डिग्री। इसी तरह हम यहाँ पर देखते हैं, एक सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री होता है। इस पर दो कोण बने हैं, एक कोण ये और एक कोण ये, ये 70 डिग्री तो ये 110 डिग्री। अब देखिए हम यहां से क्या कौन सा कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है ज्योमेट्री के पूरे टॉपिक के लिए। ये कोण 120 डिग्री है और इन दोनों का योग 120 डिग्री है, 70 और 50 120 डिग्री। इससे हमें क्या पता लगा है, इसी तरह यहां पर देखें ये कोण 110 डिग्री है और इन दोनों का योग 110 डिग्री। इसी तरह यहां पर देखिए इस कोण का योग 130 डिग्री है और इन दोनों का योग 130 डिग्री। इससे हमें क्या पता लगा है, किसी ये कोण बाह्य कोण है और ये कोण अंतः कोण है। किसी त्रिभुज का बाह्य कोण, किसी त्रिभुज का बाह्य कोण अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है। मैं इसे लिख भी देता हूं, किसी त्रिभुज का बाह्य कोण, किसी त्रिभुज का बाह्य कोण त्रिभुज के, त्रिभुज के अंतः कोण के, अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है, सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है, सम्मुख कोण, कोण, कोणों के योग के बराबर होता है। किसी त्रिभुज का बाह्य कोण, किसी त्रिभुज का बाह्य कोण त्रिभुज के अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है। इसे यहां से समझिए दोबारा, ये एक त्रिभुज है, हमने इसकी इस रेखा को बाहर, इस, इस रेखा को आगे बढ़ा दिया, इस पर जो कोण बनेगा, इस पर जो कोण बनेगा वो इन दोनों कोण के योग के बराबर होगा। सिर्फ इसी रेखा पर नहीं, यहां पर भी और यहां पर भी ऐसे ही होगा। ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इस कॉन्सेप्ट से क्वेश्चंस बहुत जल्दी से हो जाते हैं। दोबारा समझ लिए, इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से क्लियर करिए। किसी त्रिभुज का बाह्य कोण त्रिभुज के अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है। किसी त्रिभुज का बाह्य कोण त्रिभुज के अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है। अब हम इसके कुछ क्वेश्चंस करते हैं। आज, आज की क्लास हम ज्यादा बड़ी नहीं रखेंगे, कम ही रखेंगे, इसलिए हमने कुछ कॉन्सेप्ट सीखे हैं, छह कॉन्सेप्ट हमने अभी तक सीख लिया है इस टॉपिक में। अब हम इस टॉपिक के कुछ क्वेश्चंस करते हैं। अब धीरे धीरे जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे इसके क्वेश्चंस करते चले जाएंगे और नए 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 कॉन्सेप्ट आते रहेंगे, वो हम समझाते रहेंगे। बहुत अच्छे से क्लियर करना है। ज्योमेट्रिक टॉपिक बहुत जरूरी टॉपिक है और बहुत बड़ा भी टॉपिक है, इसलिए ये बहुत जल्दी खत्म तो नहीं होने वाला है। अगर हम इसे बहुत जल्दी खत्म करें तो हो सकता है आपको आधे कॉन्सेप्ट भी ना दे सके, इसलिए हमें आपको टोटल कॉन्सेप्ट देने हैं ए टू जेड। हम आपको ज्योमेट्री के कोशिश करेंगे कि सभी कॉन्सेप्ट दे, इसलिए हम बहुत धीरे धीरे से चलेंगे और बहुत धीरे धीरे से चलते रहेंगे। जिस तरह आज हमने छह कॉन्सेप्ट सीखे हैं बहुत अच्छे से, अब हम इसके कुछ क्वेश्चंस करते हैं। आइए, पहला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में हमें बताया गया है एडी तथा सीबी सीधी रेखा है, एडी तथा सीबी सीधी रेखा है और थीटा का मान ज्ञात करना है। ये थीटा है, ये कोण 40 डिग्री, ये कोण 80 डिग्री, ये कोण 52 डिग्री। देखिए हम इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं। अगर हम ये समझें ओ सी डी एक त्रिभुज है, इसी तरह ओ ए बी एक त्रिभुज है। अगर हम हमें ये कोण निकालना है, हमें थीटा निकालना है, तो हमें इस कोण का पता होना होगा, क्योंकि हमें पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है और हमें अगर दो कोण मिल जाए तो तीसरा कोण निकल जाएगा। अब हम देखते हैं ये कोण कैसे निकलेगा। हमने अभी अभी एक कॉन्सेप्ट में समझा था, यदि दो सीधी रेखाएं एक दूसरे को डिवाइड करती है तो आमने सामने के कोण बराबर होते हैं। ये कोण इस कोण के बराबर है। अगर ये कोण अल्फा है तो ये कोण भी अल्फा होगा, अगर ये कोण अल्फा है तो ये कोण भी अल्फा होगा। अब देखिए हम कैसे करते हैं। हमें पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अगर हम त्रिभुज ओ ए बी में बात करें, त्रिभुज ओ ए बी में, त्रिभुज ओ ए बी में इन तीनों का योग 180, 80 और 40 120, दो का योग 120, तीसरे का कितना आएगा? तीसरा कोण होगा 60 डिग्री, क्योंकि अब तीनों का योग कितना हो गया 180, 80 और 40 120 और 60 180। हमें पता है ये अल्फा तो ये भी अल्फा, तो ये कोण कितना हुआ 60 डिग्री। अब हमें थीटा निकालना है। अब त्रिभुज ओ सी डी में देखते हैं, त्रिभुज ओ सी डी में तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, एक कोण 52 डिग्री, एक कोण 60 डिग्री और एक कोण थीटा, और तीनों का योग 180। हम इन दोनों को ऐड करके इधर पहुंचाते हैं, 180 माइनस 112 डिग्री, ये कोण 68 डिग्री, ये कोण आ गया 68 डिग्री। देखिए हम हमारे पास क्वेश्चंस करने के कई तरीके होते हैं। हम इस क्वेश्चंस को ऐसे भी कर सकते हैं। अगर हम इसको यहां पर ना करें, इसको ना निकालें, हमें पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का 180 डिग्री, यानी 52 degree plus theta plus alpha बराबर 180 डिग्री। इसी तरह यहां पर 40 डिग्री प्लस अस्सी डिग्री प्लस अल्फा बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। ये भी 180 डिग्री के बराबर, ये भी 180 डिग्री के बराबर, तो ये दोनों भी आपस में बराबर होंगे, यानी बावन प्लस थीटा प्लस अल्फा बराबर चालीस प्लस अस्सी प्लस अल्फा, अल्फा से अल्फा गया तो बावन प्लस थीटा बराबर 120, बावन को उधर किया 120 माइनस फिफ्टी टू, तो ये आया 68 डिग्री। देखिए क्वेश्चंस को सॉर्ट करने के बहुत तरीके होते हैं। सबसे पहली बात होती है कॉन्सेप्ट को सीखना। हम इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, देखिए हमें पता है ये कोण इसके बराबर है, ये कोण इसके बराबर है, और त्रिभुज के दोनों कोणों का योग, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। इस त्रिभुज के तीनों कोणों का योग भी 180 डिग्री और इसके तीनों कोणों का योग भी 180 डिग्री। ये कोण तो इसके बराबर हो गया, तो हमें क्या पता लगा इन दोनों कोणों का योग इन दोनों कोणों के योग के बराबर होगा। अगर इन दोनों का योग 120 डिग्री है तो इन दोनों का योग भी 120 डिग्री हुआ, यानी बावन में क्या ऐड करें कि 120 हो जाए, यानी 60 डिग्री। देखिए हमारे पास सॉर्ट करने के बहुत मेथड होते हैं, लेकिन सबसे मेन बात है कि कॉन्सेप्ट सीखें। अब हम दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। मुझे उम्मीद है आपका ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा, हो गया होगा। दूसरा क्वेश्चन है, ये एक सीधी रेखा है, इसे ए बी मानिए, ए बी एक सीधी रेखा है, ए बी एक सीधी रेखा है। अभी हमने सीखा था एक सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री होता है। इस रेखा पर दो कोण बने हैं, एक कोण दो कोण, यानी इन दोनों का योग 180 डिग्री। सात एक्स प्लस पैंतालीस और प्लस टू एक्स बराबर वन एट्टी डिग्री, सात और दो नौ एक्स, पैंतालीस को हमने उधर किया, एक सौ अस्सी माइनस पैंतालीस एक सौ पैंतीस, तो एक्स बराबर आ गया पंद्रह डिग्री। इस क्वेश्चन का आंसर पंद्रह डिग्री। तो हम अब अगले क्वेश्चन, ये क्वेश्चन तो बहुत आसान था, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इनको ये क्वेश्चंस आजकल के पेपर में बहुत कम आ रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमें इन्हें नहीं सीखना है, हमें सीखना है क्योंकि हमें ए टू जेड करना है। देखिए अगर इंपॉर्टेंट करोगे ना तो नंबर भी इंपॉर्टेंट आएंगे, अगर ए टू जेड करोगे तो नंबर भी ए टू जेड आएंगे, यानी हमें अगर सब कुछ कवर करके चलेंगे तो नंबर भी बहुत अच्छे आएंगे। अगर हम सिर्फ इंपॉर्टेंट करते रह गए ना तो नंबर भी फिर इंपॉर्टेंट ही रह जाते हैं, इसलिए हमें तो सिर्फ ए टू जेड करना है। अब हम कुछ अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं, हम अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। आइए तीसरे क्वेश्चंस पर देखिए, इसमें बताया गया है ए बी समांतर है सी डी के, ए बी समांतर है सी डी के और एक्स का मान निकालिए, यानी ये रेखा एक दूसरे के समांतर है। हमें पता है ये एक त्रिभुज है, त्रिभुज ओ ए बी, त्रिभुज ओ ए बी, अगर त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, ये कोण 100, ये 50, यानी दोनों 150, 180 करने में कितना कोण होगा, ये कोण 30 डिग्री। अभी देखिए हमने बिल्कुल अभी अभी सीखा था, यदि दो रेखाएं एक दूसरे के समांतर है और उन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा डिवाइड करती है तो एकांतर अंतःखंड के कोण बराबर होंगे।
अब देखिए इसमें भी तो यही हो रहा है, ये ये दोनों समांतर है और इन्हें किसी तीसरी तिर्यक रेखा ने डिवाइड कर दिया, तो ये कोण इस कोण के बराबर, यानी अगर ये कोण 30 डिग्री है तो ये कोण भी 30 डिग्री, तो x का मान आया 30 डिग्री। देखिए बिल्कुल इसे ही ऐसे करके देखिए, इसे ही ऐसे करके देखिए, तो ये इसका मतलब ये चित्र यही है, तो ये दोनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर है और ये कोण 30 डिग्री मिल गया, तो ये कोण भी 30 डिग्री होगा। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसमें बताया गया है ए बी समांतर है एफ सी के, ए बी समांतर है एफ सी के और एक्स का मान निकालिए। देखिए इस क्वेश्चन को हम कैसे डील करते हैं। अभी अभी हमने सीखा था यदि दो रेखाएं एक दूसरे के समांतर है और उन्हें किसी तीसरी तिर्यक रेखा ने डिवाइड कर दिया तो इस पर चार कोण बनते हैं, एक दो तीन चार, और इस पर भी चार कोण, एक दो तीन चार। पहला कोण पहले कोण के बराबर, दूसरा कोण दूसरे कोण के बराबर, तीसरा कोण तीसरे कोण के बराबर। इसमें भी तो यही हो रहा है। देखिए अगर इस रेखा को आगे बढ़ाइए तो इस पर चार कोण हो गए, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। कहीं से भी मान लीजिए, यहां पर मान लीजिए एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, इसमें भी चार कोण है, एक दो तीन चार, तो पहला दूसरा तीसरा चौथा, यानी ये दूसरा कोण है। इसी तरह इसमें भी पहला और दूसरा, पहला और दूसरा, यानी अगर ये कोण 80 डिग्री है तो ये कोण भी 80 डिग्री होगा। अब देखिए यहां से इसे आगे करने के पास हमारे पास दो तरीके हैं। एक तो अभी अभी हमने ये सीखा था किसी त्रिभुज का बाह्य कोण, किसी त्रिभुज का बाह्य कोण अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है। देखिए ये एक त्रिभुज है, ये एक त्रिभुज है, ये त्रिभुज का बाह्य कोण है। त्रिभुज का बाह्य कोण अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है, यानी 80 डिग्री बराबर है 30 प्लस एक्स के। 30 को हमने इधर किया तो एक्स का मान आया 50 डिग्री, एक्स का मान है 50 डिग्री। लेकिन हम इसे ऐसे भी कर सकते हैं, ये एक सीधी रेखा है, सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री। अगर ये कोण 80 डिग्री है तो ये कोण 100 डिग्री, ये कोण 100 डिग्री, क्योंकि एक सीधी लाइन पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अगर ये कोण 80 डिग्री है तो ये कोण 100 डिग्री। अब हमें पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का 180 डिग्री, ये 100 और 30 130, 180 करने में कितना आया 50 डिग्री, हमारा आंसर 50 डिग्री। तो हम क्वेश्चंस को सॉर्ट करने का हमारे पास बहुत मेथड होते हैं, लेकिन सबसे पहली बात होती है हमें कॉन्सेप्ट सीखना। देखिए जैसे हमने ये कॉन्सेप्ट सीखा, इस कॉन्सेप्ट से इस क्वेश्चन को बहुत आसानी के साथ कर दिया। उससे पहले हमने ये सीखा, इसने इसे बहुत आसान बना दिया, यानी दूसरा कोण दूसरे कोण के बराबर। जब दो रेखाएं एक दूसरे के समांतर है, ए बी समांतर है एफ सी के, तो च, और किसी तीसरी तिर्यक रेखा ने उन्हें डिवाइड किया तो चार कोण बनेंगे, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, इसी तरह यहाँ पर एक दो तीन चार, दूसरा कोण दूसरे कोण के बराबर, यानी अगर ये 80 डिग्री है तो ये भी 80 डिग्री। अब हमने सीखा था त्रिभुज का बाह्य कोण अंत्य कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है। ये त्रिभुज का बाह्य कोण है, त्रिभुज का अंत्य कोण ये है, यानी इनके सम्मुख कोण, इनके सम्मुख कोण 30 डिग्री और एक्स डिग्री, यानी 80 बराबर 30 प्लस एक्स, 30 को हमने इधर किया माइनस 80 माइनस तीस बराबर 50, यानी एक्स का मान 50 डिग्री। आइए हम कुछ क्वेश्चंस और करते हैं। आइए हम पांचों क्वेश्चंस करते हैं। <clears throat> देखिए इस क्वेश्चंस में हमें दो इन्फॉर्मेशन दी गई है, L1 समांतर है L2 के, L1 समांतर है L2 के, L3 समांतर है L4 के, यानी L1 रेखा L2 के समांतर है और L3 रेखा L4 के समांतर है और x का मान निकालना है। ये x degree है और हमें सिर्फ इसमें सिर्फ एक एंगल दिया गया है 105 डिग्री। देखिए हम यहाँ से यहाँ पर कैसे आएंगे, हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं। अभी अभी हमने सीखा है यदि दो रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं और उन्हें कोई ती, तीसरी तिर्यक रेखा डिवाइड करती है तो इस पर चार कोण बनते हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। तो पहला कोण पहले के बराबर, दूसरा दूसरे के, तीसरा तीसरे के और चौथा चौथे के। तो इसी तरह यहाँ पर भी चार कोण बने हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। तो ये पहला कोण 105 डिग्री है तो ये कोण भी 105 डिग्री होगा। अब देखिए हम यहां से क्या करते हैं, अब यहां से यहां पर भी आ सकते हैं डायरेक्ट। ये भी दोनों समांतर रेखाएं हैं, L3 और L4 भी समांतर है और इन्हें एक किसी तिर्यक रेखा ने डिवाइड कर दिया, यानी इस पर भी चार कोण बन गए, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यानी पहला दूसरा तीसरा चौथा, इसी तरह पहला दूसरा तीसरा चौथा, यानी दूसरा कोण दूसरे के बराबर, ये कोण 105 डिग्री। अगर ये कोण 105 डिग्री है, अगर ये कोण 105 डिग्री है तो ये कोण कितना होगा? सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री, ये 105 है तो ये कोण 75 डिग्री। अगर ये कोण 75 डिग्री है तो ये कोण कितना होगा? 105 डिग्री, क्योंकि सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री होता है। ये 75 है तो ये भी 105 होगा। देखिए हम इसे यहां से भी कर सकते हैं। अगर ये 105 डिग्री है, ये कोण 105 डिग्री है तो ये कितना बचा? 75 डिग्री। ये कितना बचा? 75 डिग्री। इसी तरह यहां पर एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ये 75 है तो ये भी कितना होगा? 75 डिग्री। अगर ये 75 है तो ये कितना होगा? 105 डिग्री। हम कैसे भी कर सकते हैं, इसमें सीधी रेखा के कॉन्सेप्ट से तुरंत हो रहा है। इस क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसमें बताया गया है L1 एक सीधी रेखा है, L1 एक सीधी रेखा है। इसमें यह नहीं कहा गया कि L1 और L2 एक सीधी रेखा है। अभी हमने कॉन्सेप्ट सीखा था कि अगर दो सीधी रेखाएं होती है तो उनके आमने सामने के कोण बराबर होते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ यह बताया गया कि L1 एक सीधी रेखा है, अब हमें m का और n का मान निकालना है, लेकिन हमें एक बात पता है, एक सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री होता है, यानी इन सभी कोणों का योग 180 डिग्री होता है। 90 plus three M plus two M equal one eighty degree, यानी फाइव एम इक्वल नब्बे डिग्री। हमने नब्बे को उधर किया, एक सौ अस्सी माइनस नब्बे, नब्बे बचा, तो m का मान यहाँ पर 18 डिग्री आ गया, m का मान 18 डिग्री आ गया। अब n का मान निकालते हैं। देखिए इस पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री और इधर भी बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री, यानी 90 प्लस 15 प्लस n बराबर 180 डिग्री, यानी n बराबर 180 माइनस वन फाइव डिग्री, n बराबर 75 डिग्री, n का मान 75 डिग्री। आइए इस क्वेश्चन को समझते हैं। <clears throat> इसमें दिया गया है कोण OCD बराबर 40 डिग्री, कोण OBA बराबर 50 डिग्री। इसे समझिए, इसमें जो बीच में लिखा होता है इसका मतलब वो कोण है, यानी यहाँ OCD लिख रहा है, यानी OCD यानी ये कोण 40 डिग्री, OBA यानी B कोण, OBA ये कोण 50 डिग्री। और इसमें दिया गया है X रेसो Y बराबर थ्री अपॉन फोर, यानी हम रेसो को हटाकर कोई कांस्टेंट मान सकते हैं, इसे थ्री के मान लीजिए, इसे y बराबर फोर के मान लीजिए, यानी x का मान थ्री के और y का मान फोर के है। देखिए अब हम इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं, और हमें इसमें निकालना है कोण AOC अनुपात AOB, यानी AOC ये बाहर का कोण और AOB, AOB ये अंदर का कोण। देखिए हम इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं, हमें ये कोण निकालना है। और इसमें एक बात और बताई गई है, AD तथा CB एक सीधी रेखा है, AD तथा CB एक सीधी रेखा है। देखिए हम इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं। अभी अभी हमने क्वेश्चन किया था, अगर मैं, अगर दो सीधी रेखाएं, दो सीधी रेखाएं एक दूसरे को काटती है तो ये कोण इस कोण के बराबर होगा। अगर ये कोण अल्फा है तो ये कोण भी अल्फा होगा, अगर ये कोण अल्फा है तो ये कोण भी अल्फा होगा। अब देखिए इसे यहाँ से करने के कई तरीके हैं, लेकिन हम बहुत शॉर्ट करके दिखाते हैं। हमें क्या करना है, हमें पता है ये भी एक त्रिभुज है, त्रिभुज OCD, और ये भी एक त्रिभुज है, त्रिभुज OAB। हमें पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, इस त्रिभुज के तीनों कोणों का योग भी 180 डिग्री होगा। ये कोण तो इसके बराबर हो गया, ये कोण इसके बराबर हो गया, यानी इन दोनों का योग इन दोनों के योग के बराबर होगा। इस त्रिभुज के तीनों कोणों का योग भी 180 डिग्री, इस त्रिभुज के तीनों कोणों का योग भी 180 डिग्री। ये कोण तो बराबर हो गया, तो ये दोनों कोणों, इन दोनों कोणों का योग इन दोनों कोणों के योग के बराबर होगा।
चालीस प्लस फोर के बराबर थ्री के प्लस फिफ्टी। हमने चालीस को उधर और थ्री के को उधर, यानी के बराबर दस डिग्री, के बराबर दस डिग्री। अगर के का मान दस डिग्री है तो x का मान तीस डिग्री यानी थ्री के, और y का मान चालीस डिग्री यानी फोर के, ठीक है। अब हमें निकालना है ए ओ सी, हमें निकालना है ए ओ सी, ए ओ सी। अब देखिए त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, ये 50 ये 30, 50 और 30 80, ये कोण 100 डिग्री, क्योंकि तीनों का योग 180, 50 और 30 80 और 100 180। अगर ये कोण 100 है और ये एक सीधी रेखा है, ये एक सीधी रेखा है, सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री, अगर ये 100 है तो ये 80 डिग्री। और यही तो हमें निकालना था, कोण ए ओ सी, कोण ए ओ सी 80 रेशो, कोण ए ओ बी 100 डिग्री, और इसका अनुपात आ गया चार अनुपात पांच। देखिए मैंने बहुत शॉर्ट किया है, अगर किसी की समझ में नहीं आया तो मैं इसे दोबारा समझाता हूँ। हमें पता है इन तीनों का योग 180 डिग्री होता है, यानी 40 प्लस फोर के प्लस अल्फा बराबर 180 डिग्री, और इसी तरह यहाँ पर थ्री के प्लस फिफ्टी प्लस अल्फा बराबर 180 डिग्री, यानी ये भी 180 के बराबर, ये भी 180 के बराबर, तो ये दोनों भी आपस में बराबर होंगे। यहाँ आइए, चालीस प्लस फोर के प्लस अल्फा बराबर थ्री के प्लस पचास प्लस अल्फा, अल्फा से अल्फा कट गया, अब बचा क्या, चालीस प्लस फोर के और इधर थ्री के प्लस पचास, हमने भी तो यही लिखा था, यही तो हम समझा रहे हैं। अल्फा तो अल्फा के बराबर हो गया, हमें पता है तीनों का योग 180 और इन तीनों का योग 180, तो अल्फा तो अल्फा के बराबर हो गया। अब इन दोनों का योग इन दोनों के योग के बराबर होना चाहिए। इस आधार पर हमने के का मान 10 निकाला और के से ये कोण 30 आया, और हमें पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180, 50 और 30 80, तो ये 100 बचा। अगर ये 100 है तो ये 80, क्योंकि एक सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री, ये 100 और ये 80, ए ओ सी 80 और 100, इनका अनुपात चार अनुपात पाँच। देखिए आज की क्लास में हमने 6 कॉन्सेप्ट सीखे हैं और 7 क्वेश्चंस किए हैं, 7 क्वेश्चंस किए हैं। अब हम आज अपनी क्लास को यहीं पर रोक देते हैं। अब हम नेक्स्ट क्लास में यहीं से स्टार्ट करेंगे, यानी हमने 6 कॉन्सेप्ट सीख लिए हैं, अब हम नेक्स्ट क्लास में 7वें 8वें कॉन्सेप्ट की ओर बढ़ेंगे और क्वेश्चंस भी हम 7 से आगे की ओर बढ़ेंगे। देखिए फिर से बता रहा हूं मैं, ज्योमेट्री टॉपिक बहुत जरूरी टॉपिक है और बहुत बड़ा टॉपिक है, इसे हमें कवर करने में बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि हमें फिर से बोल रहा हूं मैं, हमें सिर्फ इंपॉर्टेंट नहीं करना है, हमें ए टू जेड करना है, ए टू जेड। अगर हम इंपॉर्टेंट करेंगे तो सिर्फ इंपॉर्टेंट के लायक ही रह जाएंगे, लेकिन हमें ए टू जेड करना है ताकि हमारा क्वेश्चंस कहीं से भी नहीं छूटे। और एक बात मैं और बताना चाहूँगा, अगर किसी को हमारे नोट्स की पीडीएफ चाहिए तो वो भी मिल सकती है।
हमारे चैनल के अबाउट में हमारे इंस्टा, हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आप उसे फॉलो करिए और वहाँ से हम नोट्स प्रोवाइड कराते रहेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हम टेलीग्राम चैनल का लिंक सेंड करते रहेंगे, आप वहाँ से भी टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं। हम वहाँ पर नोट्स प्रोवाइड कराते रहेंगे, लेकिन आपकी डिमांड के अनुसार ही। वैसे तो नोट्स की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, हम इतना अच्छा समझा रहे हैं तो साथ के साथ उतारिए, करिए, सीखिए और हमारे साथ जुड़िए और बहुत अच्छा बहुत अच्छी तैयारी करिए। बाकी कल मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, यहीं से स्टार्ट करेंगे। और फिर से बोल रहा हूँ मैं, इसकी क्लास मुझे बहुत सारी लेनी है क्योंकि मुझे ए टू जेड कराना है, बहुत सारा कराना है ज्योमेट्री में। हम हर टॉपिक को बहुत सारा करा कर चलेंगे। हमारा उद्देश्य इतना नहीं है कि हम एक महीने में निपटा दें, दो महीने में निपटा दें, ऐसा हम नहीं करेंगे। हम बहुत बहुत अच्छा कराने की कोशिश करेंगे, टाइम कितना भी लग जाए, हमें टाइम से मतलब नहीं है। और मैं एक बात और बताना चाह रहा हूँ, जो मैंने आपसे कहा था कि हम एसएससी के क्वेश्चंस भी कराएंगे और रीजनिंग के यूनिट के क्वेश्चंस मैं बहुत जल्द आपको एक दो वीडियो में बहुत जल्द करा दूंगा, बहुत जल्द, यानी दो चार दिन में ही करा सकता हूँ। थोड़ा टाइम कम था इसलिए अभी तक क्वेश्चंस नहीं आते, और इसलिए आज मैं बहुत दिन बाद आपके साथ आया हूँ, तकरीबन दस दिन के आसपास ना हो गया हूँ। उसके बाद आज मैंने वीडियो बनाई, अब डेली वीडियो आएगी, आप जुड़िए, देखिए और हमारे चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और उन लोगों तक जरूर पहुंचाइए जिन्हें इस कंटेंट की ज़रूरत हो। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।